हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज मैं आपके लिए class 8 का सोशल साइंस का सामाजिक विज्ञान का पेपर लेके आया हूँ, जो आपका आगे पेपर होने वाला है सोशल साइंस का। तो इसका पेपर मैं आपको सॉल्यूशन के साथ करवाने वाला हूँ। इसके बाद जो आपके पेपर होने वाले हैं उनको भी मैं सॉल्यूशन के साथ करवाऊँगा। और ये सामाजिक विज्ञान है, इसके पेपर मैं आपको टोटल पाँच करवाने वाला हूँ। तो पाँच पेपर में से एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा, इसलिए इन क्वेश्चनों को आप ढंग से तैयार कर लो। इसमें देखो आपका जो पहला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो भारत का जो अंतिम वायसराय था वो कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन, सर्वप्रथम भारत आने वाली पश्चिमी ताकत कौन थे? तो पश्चिमी ताकत थे पुर्तगाली। उसके बाद देखो शेरे मैसूर के नाम से किसको जाना जाता है? तो शेरे मैसूर के नाम से टीपू सुल्तान को जाना जाता है। उसके बाद देखो राज्यसभा में कुल सदस्य कितने होते हैं? देखो यहाँ पे जो आपके आंसर दे रखे हैं ये चारों ऑप्शन, तो ये चारों के चारों क्या है, रॉन्ग है। यहाँ पे टोटल जो होंगे वो कितने होंगे, दो सौ पचास सदस्य होंगे। इनमें देखो दो सौ पचास में से क्या होता है कि दो सौ अड़तीस सदस्य तो क्या होते हैं, राज्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं, और जो बारह सदस्य होते हैं वो क्या होते हैं, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। इसलिए टोटल आपके पास कितने होते हैं, ढाई सौ होते हैं। उसके बाद देखो Rajasthan के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक पाया जाता है? मतलब सबसे ज़्यादा लोग कहाँ निवास कर रहे हैं जन जमीन के हिसाब से, तो जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा कहाँ पे है आपका, जयपुर में है। उसके बाद देखो महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो महाराणा प्रताप हवाई अड्डा स्थित है उदयपुर के डबोक में। उसके बाद देखो भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया। सूचना का अधिकार अधिनियम R T I, R T I तो राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया था दो हज़ार पाँच में। उसके बाद देखो संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? तो अस्पृश्यता के लिए कौन सा आपका अनुच्छेद सत्रह है। और अनुच्छेद सोलह के अंदर क्या है आपका, अवसर की समानता। अवसर की समानता के लिए तो कौन सा है, अनुच्छेद सोलह। और अस्पृश्यता के लिए है वो कौन सा आपका, अनुच्छेद सत्रह। उसके बाद देखो अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले विद्रोह का प्रारंभ हुआ था, तो सबसे पहले विद्रोह मेरठ में प्रारंभ हुआ था। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन, कानून बनाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है, संसद की होती है। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका जो ग्यारहवां नंबर का क्वेश्चन है, इसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है और इसमें आपको पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो देखो इसमें Rajasthan का स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो Rajasthan का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, तीस मार्च को। तीस मार्च को हम Rajasthan दिवस के रूप में Rajasthan स्थापना दिवस मनाते हैं। उसके बाद देखो ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है, तो ग्राम पंचायत का जो मुखिया होता है वो सरपंच होता है। कौन होता है, सरपंच होता है। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका, धर्म को राज्य से अलग करने की अवधारणा को कहा जाता है। तो धर्म को राज्य से अलग करने की अवधारणा को किस नाम से जानते हैं हम, धर्मनिरपेक्षता के नाम से जानते हैं, धर्मनिरपेक्षता।
उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है आपका, Rajasthan में सर्वाधिक लिंगानुपात कौन से जिले का है? तो सबसे ज़्यादा जो लिंगानुपात है वो डूंगरपुर का है। कहाँ का है? डूंगरपुर का है। और कितना है? 930, मतलब 1000 पुरुषों पे 930 महिलाएं हैं। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन, भारत में भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ने वाले राजमार्ग को क्या कहा जाता है? तो ये जो चारों महानगरों को जोड़ने वाला जो राजमार्ग है इसको किस नाम से जानते हैं? स्वर्णिम चतुर्भुज, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना के नाम से जानते हैं, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका, इसमें देखो आपको जो ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, इसमें हाँ और ना में उत्तर देने हैं। मतलब आपको पांच क्वेश्चन दिए हुए, इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत, इसको हम सत्य असत्य बोल सकते हैं या हाँ या ना में आंसर दे सकते हैं। देखो संयुक्त Rajasthan के प्रमुख पर Rajasthan, संयुक्त Rajasthan के राज प्रमुख भूपाल सिंह थे, तो भूपाल सिंह ही थे, मतलब ये हाँ आंसर सही हो जाएगा। उसके बाद देखो कुंभलगढ़ दुर्ग के कटारगढ़ में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था, तो ये बात भी सही है, मतलब हाँ हो जाएगा। हुडा सम्मेलन 17 जुलाई 1834 को हुआ था, तो ये क्या है? गलत है। मतलब ये जो हुडा सम्मेलन हुआ था वो 17 जुलाई और 1734 को हुआ था। कब हुआ था? 17 जुलाई 1734 को। यहाँ पे आपको क्या दे रखा है? 1834, तो 1834 नहीं होगा, क्या होगा? 1734 होगा। उसके बाद देखो आदिवासियों का एक ही जनजातीय धर्म होता है, तो ये बात भी सही है कि आदिवासियों का एक ही जनजातीय धर्म होता है। उसके बाद देखो आपका जो पांचवा क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन से गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा, तो ये बात भी सही है। तो इस तरह से आपके छोटे क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं। आगे वाले जो क्वेश्चन है इनको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ जाके आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। इनको आप अच्छे से तैयार कर लेना। इसमें देखो आपके जो ये टोटल क्वेश्चन होंगे 27 नंबर तक, इसमें आपको देखो ये लास्ट वाला क्वेश्चन मानचित्र में अंकित करना है, तो ये भी आपको देख लेना है। तो इस तरह से आपका ये पेपर आने वाला है और ये टोटल मैं आपको पाँच पेपर करवाने वाला हूँ, एसएसटी के पाँच पेपर करवाने वाला हूँ और पाँच पेपर में से एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा, इसलिए आप इनको अच्छे से तैयार कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे ही मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।